नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। हम लोग एक बार फिर से इतिहास के पन्ने पलटेंगे, लेकिन मेरी नजर में। अभी हाल में हिंदी दिवस के अवसर पर होम मिनिस्टर अमित शाह हिंदी भाषा की तरफ से बैटिंग करने मैदान में उतरे थे। उन्होंने कहा था, भारत विभिन्न भाषाओं का देश है और हर भाषा का अपना महत्व है, परंतु पूरे देश की एक भाषा होना अत्यंत आवश्यक है जो विश्व में भारत की पहचान बने। आज देश को एकता की डोर में बांधने का काम अगर कोई एक भाषा कर सकती है तो वो सर्वाधिक बोलने वाली हिंदी भाषा ही है। शाह ने तो पेंडोरास बॉक्स खोल दिया। ट्विटर पे इमीडिएटली stop hindi imposition का हैशटैग ट्रेंड करने लगा। अमित शाह का स्टेटमेंट प्रॉब्लमैटिक था क्योंकि उन्होंने हिंदी को यूनिफाइंग भारतीय आइडेंटिटी के तौर पे पेश किया। ये बात गैर हिंदी भाषी भारतीयों को कैसे मंजूर होता? लेकिन भक्ति भाव में डूबे बीजेपी के नेता तुरंत गृह मंत्री की तारीफ करने लगे। एचआरडी मंत्री ramesh pokhriyal nishank ने तो कविता भी ट्वीट कर दी। कोई माने या ना माने हिंदी सत्य प्रमाण है, कोई माने या ना माने हिंदी निज सम्मान है, भारत माँ का प्राण है, भारत गौरव गान है। बाकी पार्टियों के नेताओं ने अमित शाह की स्टेटमेंट को क्रिटिसाइज किया। यहां तक कि उनकी ही पार्टी के कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा भी खुश नहीं थे। उन्होंने कहा, कन्नड़ उनके स्टेट के लोगों की मुख्य भाषा है। बीजेपी के तमिलनाडु के नेता पोन राधाकृष्णन ने तो तमिल को राजभाषा बनाने की मांग की। अमित शाह तो पॉलिटिकली बहुत सतर्क हैं, क्या उनको नहीं पता था कि उनका ये स्टेटमेंट कंट्रोवर्शियल हो जाएगा, कि यह पूरा का पूरा जो उनका बयान है ये एक तरह से उन्हीं पे बैकफायर कर जाएगा? हिंदी दिवस का कार्यक्रम हर साल होता है।
अमूमन केंद्रीय गृह मंत्री जो राजभाषा विभाग के भी हेड होते हैं, इस उत्सव में हिंदी भाषा में ज्यादा से ज्यादा सरकारी काम करने के लिए अधिकारियों को कहते हैं। कोई विवाद नहीं होता है, रिचुअल है जिसको रूटीनली ऑब्जर्व किया जाता है। इस बार लेकिन बात डिस्प्यूटेड इसलिए हो गई क्योंकि अमित शाह की बात से हिंदी इंपीरियलिज्म की झलक दिखाई दी।
जरूरत है कि देश की एक भाषा हो जिसके कारण विदेशी भाषाओं को जगह न मिले और देश की एक भाषा हो, इसी दृष्टि को ध्यान में रखते हुए हमारे पुरखों ने, हमारे स्वातंत्र्य सेनानियों ने राजभाषा की कल्पना की थी और राजभाषा के रूप में हिंदी को स्वीकार किया।
बात इतनी बिगड़ गई कि अमित शाह को अल्टीमेटली क्लैरिफिकेशन देना पड़ा। उन्होंने कहा, हिंदी इंपोज करने की बात उन्होंने नहीं की थी। उन्होंने क्लैरिफाई किया कि वो तो सिर्फ लोगों से आग्रह कर रहे थे कि हिंदी को सेकेंड लैंग्वेज के रूप में माने और उसकी पढ़ाई करें। लेकिन क्या बात इतनी ही सिंपल है? कहीं ऐसा तो नहीं कि वो एक ट्रायल बलून फ्लोट कर रहे थे या कि चेक कर लेते हैं, कुछ बोल के देखते हैं फिर रिएक्शन क्या आता है। बीजेपी के नेताओं को औरों के रिस्पॉन्स देखकर यह समझ में आ गया कि अमित शाह ने नो बॉल डाल दी है। अल्टीमेटली टीम के कप्तान narendra modi ने अपने बेहद ही नाटकीय ढंग से अमेरिका के ह्यूस्टन में भारत की भाषाई विविधता को अंडरलाइन किया। एक ही वाक्य को अलग-अलग भारतीय भाषाओं में दोहराने के बाद उन्होंने कहा, भारत में इतनी ज्यादा भाषाओं का होना हमारी डेमोक्रेटिक सोसाइटी और लिबरल कैरेक्टर का प्रतीक है। सदियों से हमारे देश में सैकड़ों भाषाएं, सैकड़ों बोलियां सह अस्तित्व की भावना के साथ आगे बढ़ी हैं। मोदी जी ने यह भी कहा कि सिर्फ भाषाएं ही नहीं, भारत में अनेक पंथ, दर्जनों संप्रदाय, अलग-अलग वेशभूषा इस देश को अद्भुत बनाते हैं। मन तो करता है कि पूछें कि ये सब बातें भारत में खास तौर से चुनाव के समय क्यों भूल जाते हैं, मगर छोड़िए, प्रधानमंत्री तो कहते हैं इलेक्शंस के समय बहुत गर्मा-गर्मी हो जाती है और इन बातों को रात गई बात गई के प्रिंसिपल से भूल जाना चाहिए। तो क्या मोदी जी की बातों से हम ये माने कि बीजेपी ने अपना हिंदी इंपोज करने का जो प्रोजेक्ट है इसको खारिज कर दिया है? काश भाषा को लेकर बीजेपी राजनीति नहीं कर रही होती।
दरअसल कई दशक से भारत में सबको मालूम है कि बीजेपी हिंदी को राष्ट्रीय भाषा बनाना चाहती है। इस दिशा में पार्टी और संघ परिवार ने कई प्रयास किए हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, भारतीय जनता पार्टी और बीजेपी के पहले की पार्टी भारतीय जनसंघ के शुरुआती दिनों के रेजोल्यूशंस में उनका हिंदी प्रेम साफ दिखता है। सिर्फ प्रेम ही नहीं बल्कि दूसरे भाषाओं के कॉस्ट पर हिंदी को डेवलप और प्रमोट करने की इच्छा दिखती है। 1950 में जनसंघ की स्थापना के बाद जब पार्टी ने अपना पहला इलेक्शन मैनिफेस्टो तैयार किया तो वोटर्स को प्रॉमिस किया गया, अगर जनसंघ की सरकार बनती है तो वो हिंदी को अखिल भारतीय भाषा के तौर पर एडॉप्ट करने की कोशिश करेगी। जनसंघ देवनागरी लिपि को भी पूरे देश में एडॉप्ट करने की कोशिश करेगा। एक कॉमन टेक्निकल वोकैबुलरी की भी बात की गई जिसे संस्कृत से डिराइव किया जाएगा। 1950 के दशक में संघ परिवार की लैंग्वेज पॉलिसी क्लियरली इंग्लिश विरोधी और प्रो हिंदी थी। 1958 में आरएसएस के अखिल भारतीय प्रतिनिधि सभा में एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया गया। अंग्रेजी अगर भारत की ऑफिशियल लैंग्वेज बनी रहे तो लोगों की मेंटल स्लेवरी बढ़ती रहेगी और जनता और सरकार के बीच की दूरी ज्यादा हो जाएगी। उस रेजोल्यूशन में यह भी मांग रखी गई कि हिंदी का इस्तेमाल हर सरकारी कामकाज के लिए किया जाए। संघ परिवार के एफिलिएटेड ऑर्गेनाइजेशंस द्वारा किया जा रहा हिंदी का प्रमोशन उनके आइडियोलॉजिकल ऑब्जेक्टिव के नजरिए से देखा जाना जरूरी है। हमको मालूम है कि इनकी कोशिश बहुत समय से हिंदू समाज में प्लूरलिस्टिक स्टैंड्स को इंटीग्रेट करके एक यूनिफाइड हिंदू पॉलिटिकल आइडेंटिटी बनाने की रही है। इनकी राजनीति में हिंदू वोट की बहुत आवश्यकता है और ये तब तक नहीं इंटीग्रेट हो सकता जब तक एक यूनिफाइड फील्ड नहीं तैयार होगी। जब तक लोगों की मूल आइडेंटिटी अलग-अलग जाति, संस्कृति, भाषा, सब नेशनलिटी में बटी रहे, तब तक एक होमोजेनाइज्ड पॉलिटिकल वोट बैंक या कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं कंसोलिडेट हो सकती है। आखिरकार भाषा भी तो आइडेंटिटी फॉर्म होने में एक प्रमुख फैक्टर है।
क्योंकि बीजेपी की खोज एक सिंगुलर मेजॉरिटेरियन आइडेंटिटी की है, इसीलिए अक्सर कोशिश होती है कि किसी तरह से हिंदी को गैर हिंदी भाषी लोगों के ऊपर इंपोज किया जा सके। जब प्रोटेस्ट होते हैं तब बैक ट्रैक किया जाता है, जैसे अमित शाह का क्लैरिफिकेशन या फिर मोदी जी का एलैबोरेशन। लेकिन क्या ये कोशिश फिर से नहीं होगी? कुछ समय बाद, कुछ परिस्थितियां बदलने के बाद मे बी और थोड़ा फेवरेबल हो जाए उनके प्रति। भारत में करीब 43% लोग हिंदी भाषी हैं, लेकिन इनकी बोली अलग-अलग है। हरियाणवी, भोजपुरी, मैथिली, मगही और भी बहुत सी बोलियां हैं। हिंदी को एक यूनिटरी लिंग्विस्टिक एंटिटी बनाने के पीछे वही सोच है जिसके चलते हिंदू समाज में प्लूरलिज्म यानी बहुसंख्यवाद को पॉलिटिकल यूनिटी हासिल करने में एक रुकावट माना जाता है। hindi imposition के खिलाफ विरोध का लंबा इतिहास है। सबसे पहले 1938 में मद्रास प्रेसिडेंसी में सेकेंडरी स्कूल्स में हिंदी इंट्रोड्यूस करने के खिलाफ आंदोलन शुरू हुआ था। दो साल के अंदर 1940 में वहां के सरकार को यह फैसला वापस लेना पड़ा। जब भाषा के सवाल पर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बहुत गर्म बहस हुई, तब congress के टी टी कृष्णमाचारी ने कहा, sir, it is up to my friends in UP to have a whole India, it is up to them to have a Hindi India, the choice is theirs. भारतीय संविधान के एडॉप्शन के ठीक पहले अंग्रेजी के ऑफिशियल स्टेटस को 1965 तक एक्सटेंड कर दिया गया था। इससे पहले कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने थ्री लैंग्वेज फार्मूला एक्सेप्ट किया था, अंग्रेजी, हिंदी और हर स्टेट की रीजनल लैंग्वेज। हिंदी को ऑफिशियल भाषा सिंगल वोट की मेजॉरिटी से डिक्लेयर किया गया था। दक्षिण के राज्यों में, खास तौर से तमिलनाडु में, इसका विरोध हुआ, इसीलिए 1965 तक मामले को पोस्टपोन कर दिया गया था। जनसंघ ने इस कॉम्प्रोमाइज फैसले को क्रिटिसाइज किया था। जब 1965 का डेडलाइन करीब आया तब फिर से विरोध होने लगा। तमिलनाडु में एंटी हिंदी राइट्स और आत्मदाह की घटनाओं की वजह से अंग्रेजी का स्टेटस को इनडेफिनेटली एक्सटेंड कर दिया गया। लाल बहादुर शास्त्री ने तमिल भाषी लोगों को आश्वस्त किया कि अंग्रेजी का इस्तेमाल पहले जैसा होता रहेगा।
तब जाके तमिलनाडु में शांति लौटी। फिर भी उसके बाद congress वहां कभी चुनाव नहीं जीत सकी। इतिहास में hindi imposition को लेके इतना जान माल का नुकसान होने के बावजूद बीजेपी इस मुद्दे को उठाती रहती है। संघ परिवार असल में हिंदुत्व, हिंदी, हिंदुस्तान के विजन से ड्रिवन है। ये विचार उनके बुनियाद में है। इसमें कोई शक नहीं है कि हिंदी का एक्सेप्टेंस गैर हिंदी भाषी लोगों के बीच बड़ा है। इसमें भी कोई दो राय नहीं कि अंग्रेजी को आज लोग प्रोग्रेस की भाषा या पासपोर्ट टू प्रोग्रेस के रूप में देखते हैं। कुछ बातें अपने आप रिजॉल्व हो जाती हैं। हिंदी अपनी जगह भारत में खुद बना रही है। हम जैसे लोग जिनकी मातृभाषा बंगाली है और आप जैसे लोग जो अलग-अलग भाषाई सभ्यता का प्रतीक है, हिंदी का एक्सेप्टेंस बढ़ाते रहेंगे। भाषा, बोली, जुबान जनता के दम पर पॉपुलराइज होती है, ना कि सरकारी प्रोपागंडा से। क्या आपको नहीं लगता कि हिंदी को बीजेपी की जरूरत नहीं है? शायद बीजेपी को हिंदी की जरूरत है और इसी वजह से ये पार्टी बार-बार इसी मुद्दे पर लौट के आती है। नमस्कार।